आजकल ना H D F C, I C I C I bank और बहुत घूमने पिकनिक ट्रिप पर और इतने सारे फ़ोन ले आते हैं, लेकिन वही चीज़ अगर मैं दुबई जाके लूँ जो खर्चा है वो लगभग सत्तर हज़ार रुपये महीने है, तो बचे हुए तीस। Video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. हाँ जी नमस्कार। बाय गॉड बहुत खुशी होती है मुझे आपके कमेंट्स पढ़कर। आप लोग कमेंट्स में जो अपने सवाल पूछते हैं, हमारी टीम भी उसको ऑब्जर्व करती है और इसी के आधार पर हम डिसाइड करते हैं अगला वीडियो क्या होगा। हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर और वैल्यूएबल व्यूअर्स के लिए हमने एक सीरीज़ निकाली थी, क्यू एंड ए सीरीज़। आप पूछो आपका सवाल, जवाब देंगे हम हमारी अगली वीडियो में। तो बहुत सारे व्यूअर्स ने और सब्सक्राइबर्स ने हमसे क्वेश्चन किया कि सर ये बताएं कि इंडिया में कोई भी चीज़ नई आती है या आ, जैसे iphone नया आता है तो बड़ा महंगा होता है, लेकिन वही चीज़ अगर मैं दुबई जाके लूँ या किसी और कंट्री में तो सस्ता मिलता है। इसीलिए बहुत सारे बिजनेस ओनर फटाफट से चले जाते हैं दूसरे देश में घूमने पिकनिक ट्रिप पर और इतने सारे फ़ोन ले आते हैं पूरे परिवार के लिए। उनको लगता है कि पूरा का पूरा खर्चा ट्रिप का फ़ोन ला के निकल गया है, है ना। तो आज इसी बारे में हम बात करने वाले हैं, क्योंकि बहुत लोगों ने हमसे कहा कि सर ये बताओ कि भाई इंडिया में iphone सस्ता कैसे मिल सकता है ताकि हमें विदेश ना जाना पड़े। इसी विषय पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहली बात, why iPhone is expensive in India. Bharat जैसे देश में iphone या कोई भी इंपोर्टेड इलेक्ट्रॉनिक गैजेट इतना महंगा क्यों है, इसके पीछे कारण क्या है। दूसरा, how to get iPhone 14 at discounted price या ऑन डिस्काउंट। हम ऐसा क्या करें यार कि वो iphone जो पूरे भारतवर्ष को छोड़कर सभी जगह सस्ता मिल रहा है वो हम इंडिया में ही रह के सस्ता ले लें। ये सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो एक बात को समझ लेते हैं फ्रेंड्स, ये एक्सपेंसिव क्यों है, इसके पीछे एक कारण है। क्या एक एक बेस प्राइस मान लेते हैं। मान लीजिए आप दुबई में जाते हैं, वहाँ दुबई में पचास हज़ार रुपये का iphone आपको मिलता है। एक बेस प्राइस है, एग्जैक्ट कैलकुलेशन को करने के लिए सिंपल प्राइस लिया है। तो जब वो इंडिया में आता है ना तो उस पर इंपोर्ट ड्यूटी लगता है, कस्टम लगता है और जो शिपमेंट चार्जेस होते हैं वो बहुत कुछ लगता है। उस पर साढ़े बाईस परसेंट की ड्यूटी तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चार्ज कर लेती है। मतलब पचास हज़ार रुपये के बेस प्राइस पर बारह हज़ार चार सौ पचास तो केवल इंपोर्ट ड्यूटी लग जाती है, क्योंकि आपको वो टैक्स देना ही पड़ेगा सरकार को। अच्छा, ये लग जाता है वो कोई बात नहीं, क्योंकि इंपोर्ट किया तो इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी। इंपोर्ट ड्यूटी लगने के बाद gst लग जाता है। तो gst हमारे देश में इलेक्ट्रॉनिक पर या बहुत सारी चीज़ों पर अठारह परसेंट है, ऐसी चीज़ भी जिस पे पाँच परसेंट है और ऐसे प्रोडक्ट्स भी इस पर अट्ठाईस परसेंट है। मतलब अट्ठाईस परसेंट तक का टैक्स आप उस चीज़ पर दे रहे हैं जिस पैसे से आप पहले income tax दे चुके हैं। लेकिन बिजनेस ओनर बड़ा समझदार होता है, वो बड़े इस पैसे को कैसे बचाता है वो मैं आपको आज बताऊंगा यहाँ पर। तो gst हो गया आपका अठारह परसेंट, बारह हज़ार दो सौ के आसपास gst हो गया। तो वही seventy eight thousand to eighty thousand का फ़ोन आपको इंडिया में मिलता है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि विदेश चले जाते हैं, घूमने चले जाते हैं, अपनी फैमिली के साथ दुबई गए घूमने और दुबई में उनको पचास हज़ार रुपये का फ़ोन मिला, मतलब तीस हज़ार रुपये उन्होंने एक फ़ोन पर बचा लिए, पूरी फैमिली के लिए पाँच फ़ोन ले लिए, तो पाँच तीन पंद्रह, डेढ़ लाख रुपए के आसपास तो उन्होंने वैसे ही बचा लिए अपने, है ना। तो कैसे ऐसा आप कर सकते हैं कि आपको जाना भी ना पड़े, आपको एक्स्ट्रा पैसा भी ना खर्च करना पड़े और उसके बाद भी वो चीज़ आपको सस्ते मिल जाए। तो बिजनेस ओनर बड़े समझदार होते हैं, वो चीज़ों को ध्यान से समझते हैं और समझने के बाद अपनी एसेट्स का क्रिएशन करते हैं। पहली बात तो मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप iPhone 14 खरीदें जब तक आपका उसका 100% यूटिलाइजेशन ना हो या आपको वो सोर्स ऑफ अर्निंग ना देता हो। बहुत सारे लोग शो ऑफ के लिए ना महंगे महंगे गैजेट्स, इलेक्ट्रॉनिक्स खरीद लेते हैं। ये एक डेप्रिशिएटिंग एसेट है, लगातार इसकी वैल्यू घटती है। लेकिन अगर आप एक सही बिजनेसमैन हैं, उस डेप्रिसिएशन का भी बेनिफिट आप ले सकते हैं। कैसे? How to get iPhone 14 at discounted rate, discounted price. मान लेते हैं इंडिया में उसका बेस प्राइस है 67,500 और आप जो gst पे कर रहे हैं वो बारह हज़ार दो सौ रुपये है। अगर आप एक बिजनेस ओनर हैं तो आपकी फर्म में एक gst नंबर होगा या आपकी कंपनी में gst नंबर होगा। आप जब इसकी बिलिंग कराएं तो gst की बिलिंग कराएं। gst की बिलिंग कराएंगे तो लगभग बारह हज़ार दो सौ रुपये आपको gst का क्रेडिट हो जाएगा। आप जब रिटर्न फाइल करते हैं तो वो gst की, तो वहाँ पर आपको बारह हज़ार दो सौ का बेनिफिट हो जाएगा। इसका मतलब जो चीज़ अस्सी हज़ार रुपये की एक एंड यूज़र को मिल रही है वो चीज़ बारह हज़ार दो सौ रुपये आपको सस्ती मिल रही है। और कहते हैं ना कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई हम तो कैश में काम करते हैं या तो हम डेबिट कार्ड से काम करते हैं, बैंक ट्रांजैक्शन से काम करते हैं। तो ये कोई बहुत बड़ी अच्छी ऐसी बात नहीं जिसमें आप अपनी बड़ी शान से बता रहे हैं कि भाई हम तो अपना पैसा डेबिट कार्ड से खर्च करते हैं, अकाउंट से जाता है। क्यों ऐसा होता है कि अच्छे अच्छे बिजनेस ओनर बहुत ज़्यादा क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं? क्यों? क्योंकि उनको पता है कि क्रेडिट कार्ड से क्या बेनिफिट हो सकता है, कैसे उनका सिबिल स्कोर बढ़ सकता है। हाँ, सिबिल स्कोर कैसे बढ़ाना है अगर इसके बारे में समझना है तो एक स्पेशल वीडियो मैंने इस चैनल पर दिया है, उसको ज़रूर देख लें। क्या फ़ायदा है कि भाई जो अस्सी हज़ार रुपये का फ़ोन है उसमें बारह हज़ार दो सौ रुपये तो आपने gst का क्लेम ले लिया, एक तरह से आपके बुक्स में gst वापस आ गया। जब आप सेल करेंगे तो मटेरियल अपना सेल करेंगे तो आप उसमें क्लेम कर लेंगे। दूसरी बात, कैशबैक ऑन क्रेडिट कार्ड। आजकल ना H D F C, I C I C I bank और बहुत सारे एक्सिस बैंक या बहुत सारे ऐसे बैंक्स हैं जो स्कीम्स निकालते हैं apple कंपनी के साथ टाई अप करके, जिसकी वजह से वो आपको कैशबैक देते हैं। पाँच परसेंट का कैशबैक, सात परसेंट का कैशबैक या दस परसेंट तक का कैशबैक या एक फिक्स अमाउंट की भी पाँच हज़ार रुपये का कैशबैक। तो कैशबैक का मतलब क्या है कि आपने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट की, पहली बात आपको पहला फ़ायदा क्या हुआ कि आपको दो महीने का या पचपन दिन का क्रेडिट मिल गया, है ना। दूसरा फ़ायदा क्या हुआ कि आपको पाँच परसेंट कैशबैक मिल गया। तो ये भी मान लेते हैं अस्सी हज़ार रुपये का पाँच परसेंट, आठ पंजे चालीस, लगभग चार हज़ार रुपये आपको वापस मिल गए कैशबैक के रूप में। और दूसरी बात, पेमेंट आपको बाद में पे करनी है, पचपन दिन बाद, चालीस दिन बाद, पचास दिन बाद, हर एक बैंक का एक स्टेटमेंट पीरियड होता है उसके हिसाब से। नेक्स्ट, आपने जब एक mobile phone खरीदा, अगर पर्सनल यूटिलिटी के लिए खरीदा है तो वो आपके लिए खर्चा है, लेकिन अगर आप अपने बिजनेस में उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो बिजनेस कॉल सुनने के लिए कर रहे हैं और वो बिल आपने gst बिलिंग अपनी कंपनी अपनी फर्म के नाम कराया है, तो आपको आसानी से एसेट्स पर डेप्रिशिएट वैल्यू का बेनिफिट मिलता है। एक बात ध्यान रखना, कई बार कैलकुलेशन समझने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। मान लीजिए आपकी कंपनी का जो टर्नओवर है वो एक लाख रुपए है, मैं एक सिंपल एग्जांपल ले रहा हूँ, और आपका जो खर्चा है वो लगभग सत्तर हज़ार रुपये महीने है, तो बचे हुए तीस हज़ार पर ही आपका टैक्स लगेगा। ये तो आपको पता है, बिल्कुल सिंपल है। ठीक उस तरह से आप gst क्लेम कर लेंगे, कैशबैक आपको मिल जाएगा। और तीसरी बात, जब बुक्स में उस एंट्री को डालेंगे तो उस पर आपको पंद्रह परसेंट का डेप्रिसिएशन मिलेगा। जो पंद्रह परसेंट की डेप्रिशिएट वैल्यू है, जब आप उसको खर्चे में डालेंगे तो उस पर लगने वाला टैक्स कम हो जाएगा। कुछ लोग सोचेंगे पंद्रह परसेंट ही टैक्स कम हो जाएगा, नहीं। फॉर एग्जाम्पल एक लाख रुपए का फ़ोन है, उसकी वैल्यू पंद्रह परसेंट उसका डेप्रिशिएट वैल्यू है, तो आपका जो डेप्रिसिएशन है वो पंद्रह हज़ार है। इसका मतलब आपने अपने खर्चों में पंद्रह हज़ार रुपये डाले हैं। इसका मतलब जो तीस परसेंट टैक्स आपको लगना है वो पंद्रह हज़ार का तीस परसेंट, पंद्रह तीन पैंतालीस सौ, चार हज़ार पाँच सौ का एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको हो जाएगा, है ना। ये समझना भी बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद में आप रेगुलर डेप्रिसिएशन को क्लेम करते रहेंगे और जो आपने खर्चा था वो भी, जो फ़ोन का पूरा बिल है वो भी आपने इसमें डाला हुआ है कि आपने एक एसेट को परचेज किया, तो टर्नओवर में से एक्सपेंडिचर्स आपके लेस हो गए। तो ये बेनिफिट लेते हैं बिजनेस ओनर। वो जानते हैं कि किसी भी एसेट को बिजनेस एसेट के रूप में क्रिएट करके उसका बेनिफिट हम ले सकते हैं। इसीलिए बिजनेस ओनर ज़्यादातर गाड़ियाँ अपनी कंपनी या अपनी फर्म के नाम लेते हैं, ताकि सारा का सारा gst का बेनिफिट, टैक्स का बेनिफिट, डेप्रिसिएशन का बेनिफिट और income tax के रिबेट का बेनिफिट भी वो आसानी से ले सकें। यदि आप सही तरीके से बिजनेस करते हैं ना, तो आपके पास वाइट ट्रांजैक्शन अच्छी होगी। जब वाइट की ट्रांजैक्शन अच्छी होगी तो आप भी क्रेडिट कार्ड से बाय करना पसंद करेंगे, आप भी वाइट में पेमेंट देना पसंद करेंगे। दुर्भाग्यवश हमारे देश में एक बिजनेस ओनर अच्छा बिजनेस करता है, लेकिन उसके बावजूद ज़्यादातर वो कैश में काम करता है, जिसकी वजह से वो टैक्स की चोरी करता है। अगर आप सही तरीके को सीख जाएं तो टैक्स को मैनिपुलेट किया जा सकता है, चोरी नहीं, मैनिपुलेट, या उन नियमों को समझकर कि जिससे हम टैक्स का बेनिफिट ले सकते हैं, आप हर चीज़ डिस्काउंटेड रेट पर ले सकते हैं। ये आपके ऊपर निर्भर करता है। ये बात केवल iPhone 14 की नहीं है, iPhone 13 की नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की नहीं है। आप अपने बिजनेस में कहीं भी कोई बिजनेस मीट के लिए जाते हैं, किसी कॉन्फ्रेंस के लिए जाते हैं, कोई इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं, कोई एडवर्टीजमेंट करते हैं, सारा खर्चे का पार्ट है। आप अपनी बुक्स में उसको शो कीजिए, पर बुक्स में आप शो इसलिए नहीं करते क्योंकि आपके पास वाइट ट्रांजैक्शन नहीं है, जिसकी वजह से आप वो खर्चे नहीं डाल पाते और वो कैश में आप पे कर देते हैं। सरकार आपको ये कहती है कि आप अपने बिजनेस को ज़्यादा से ज़्यादा वाइट ट्रांजैक्शन में जब करेंगे, हंड्रेड परसेंट वाइट ट्रांजैक्शन में करेंगे, तो उसका बेनिफिट भी एक्सपेंडिचर्स में आपको होने वाला है, टैक्स में होने वाला है, gst में होने वाला है, रिबेट के रूप में होने वाला है, और टर्नओवर का वॉल्यूम भी आपका बड़ा इन बुक्स होगा। खाली बात mobile phone की नहीं है। Get all business asset at discounted price. कम से कम अट्ठारह परसेंट या अट्ठाईस परसेंट तो gst का ही आपको बेनिफिट हो जाएगा।
जिसका क्लेम आप आने वाले समय में ले सकते हैं। अलग अलग एसेट पर अलग अलग डेप्रिसिएशन का gst का क्लेम नंबर ऑफ ईयर्स के हिसाब से मिलता रहता है, तो वो बेनिफिट आप लें। साथ में आप जब एक्सपेंडिचर डालेंगे तो आपका टर्नओवर जो है उससे आपके खर्चे घटने के बाद टैक्स लगेगा, तो आप टैक्स स्लैब का बेनिफिट भी ले सकते हैं। तीसरी चीज़, आप जब उसको डेप्रिशिएट करेंगे, आपकी एसेट्स की वैल्यू डेप्रिशिएट होगी, तो वो डेप्रिशिएशन किसी का दस परसेंट होता है, किसी का पंद्रह परसेंट, किसी का बीस परसेंट, किसी का चालीस परसेंट। वो डेप्रिशिएशन भी आप अपनी बुक्स में क्लेम करेंगे, जिसकी वजह से आपका income tax घटेगा। दोस्तों, टैक्स घटाना भी एक तरह से इनडायरेक्ट वे में अपनी इनकम को बढ़ाना है। इसीलिए try to develop your business in terms of hundred percent white transaction. इसी से आपको होने वाला लाभ होगा। और जब हमारे देश का हर व्यक्ति अपने बिजनेस को हंड्रेड परसेंट वाइट ट्रांजैक्शन के साथ करेगा तो हमारी इकोनॉमी भी बहुत तेज़ी से डेवलप होगी। हमारे देश में ना दो तरह की इकोनॉमी चल रही है, एक वाइट इकोनॉमी और एक पैरेलल इकोनॉमी, जिसको ब्लैक मनी या ग्रे मार्केट बोलते हैं। ग्रे मार्केट का व्यापारी आगे तो बढ़ सकता है, लेकिन मुकेश अंबानी, धीरूभाई अंबानी, जो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, बड़ी बड़ी कंपनी, अडानी, इनकी तरह स्केल अप नहीं कर सकता। स्केल अप के लिए ज़रूरी है अपने बिजनेस को ठीक से करना। तो खाली बात iphone की नहीं है, आप सारी एसेट्स को खरीदें, अपने बिजनेस में सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ाएं, और सेल्स से रिलेटेड बहुत सारी Videos मैंने ऑलरेडी दी हुई हैं। इसके अलावा आपके मन में जो भी प्रश्न है, जो भी चीज़ आप पूछना चाहते हैं ना मुझसे, वो कमेंट बॉक्स में हमें सवाल के रूप में लिखें, हम उनको ऑब्जर्व करेंगे, जो बेस्ट क्वेश्चंस होंगे उसको आने वाली वीडियो में हम कवर करेंगे, क्योंकि आपके लिए क्यू एंड ए सीरीज हमने शुरू की है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन, एक अच्छा स्टार्टअप तैयार हो सके, ताकि आर्थिक शक्ति के रूप में भारत एक मजबूत देश बने और पूरे विश्व में अपना परचम लहराए। तो इसीलिए मैं अपने बिजनेस टाइम से एक्स्ट्रा टाइम निकालकर आप लोगों के लिए लर्निंग Videos बनाता हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।